नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। और आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो लेकर आई हूँ। जब हम चूल्हे पर खाना बनाते हैं तो चूल्हे पर बहुत ज़्यादा बर्तन गंदे हो जाते हैं, काले हो जाते हैं, जिससे धोने का हमारा मन नहीं करता और हमारे हाथ बहुत गंदे हो जाते हैं और टाइम भी बहुत ज़्यादा खर्च होता है। तो मैं आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आई हूँ जो सिर्फ़ तीन चीज़ों से बहुत आसानी से आप बर्तन को साफ़ कर लेंगे और अगर आप उंगली मारकर देखेंगे तो भी काला उतर जाएगी। तो चलिए वीडियो को
तो कभी कभी अचानक से गैस ख़त्म हो जाता है और कोई भरवाने वाला भी नहीं होता है।
और कभी एजेंसी भी बंद निकलती है। तो ऐसे में हम भूखे तो नहीं रह सकते। तो हमें चूल्हा जलाना पड़ता है, हमें चूल्हे की हेल्प लेनी पड़ती है खाना बनाने के लिए। और गाँव में तो सुबह शाम किसी एक टाइम चूल्हा ज़रूर जलाया जाता है। तो मैंने आज दाल बनानी थी, उड़द चने की दाल। तभी मेरे दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना मैं आज एक वीडियो भी बना दूँ, क्योंकि मेरी एक महिला से बात हुई थी, वो कह रही थी कि चूल्हे पर जब हम कुकर में खाना बनाते हैं, दाल बनाते हैं, कोई चावल बनाते हैं तो बहुत मुश्किल से कुकर साफ़ होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज वीडियो बनाई जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुकर लिया है, कुकर बिल्कुल साफ़ है और ये बहुत पुराना कुकर है। तो कुकर को मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिया था पहले और मैंने तीन चीज़ें ली हैं जिससे हमारा कुकर बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है सरफ, कपड़े धोने वाला detergent powder, और लिया है सरसों का तेल। तो जितनी मात्रा में मैंने ये दोनों चीज़ें ली हैं उतना लगने नहीं वाला है, आप घबराइए मत। और यहाँ पर मैंने तीसरी चीज़ ली है चूल्हे की राख। राख उपलों की हो या हो लकड़ियों की, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। राख को बारीक कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर उपलों की राख ली है। राख को मैंने बारीक कर लिया है। और अब हमें कुकर लेना है, क्योंकि कुकर को धोने में ही बहुत दिक्कत दिखाई देती है। तो मैंने यहाँ पर सरसों के तेल को कुकर पर अच्छे से लगा लिया है। सरसों के तेल को कुकर पर अच्छे से ग्रीस कर लेना है और हाथों से तो बहुत अच्छे से लग जाता है। इसकी सभी साइडों में अच्छे से लगा लेना है। थोड़ा सा ही तेल लगा है, ज़्यादा नहीं लगा है। अब हमें लेना है सरफ detergent powder, इसको थोड़ा सा गीला कर लेना है और तेल के ऊपर से हमें सरफ को अच्छे से रगड़ देना है ताकि तेल और सरफ दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं। और देखिए मैंने चारों ही साइडों में बहुत अच्छे से रगड़ दिया है, तले में भी लगा दिया है। अब हमें लेनी है राख। तो राख को बारीक करके पूरे कुकर पर अच्छे से छिड़क देना है और ध्यान देना है कि कुकर के अंदर ना गिरे, क्योंकि अगर अंदर राख गिर गई तो हमें फिर धोना पड़ेगा और जब धोएंगे तो पानी ऊपर वाली राख को भी धो देगा। तो मैंने अच्छे से कुकर के ऊपर राख को चिपका दिया है।
हमें कोई मिट्टी नहीं लेनी है। जैसे चूल्हे पर जब हम पोचा लगाते हैं, कुछ लोग चौका लगाते हैं, उस मिट्टी को लगा लेते हैं।
तो ऐसी कंडीशन में हमें कुकर को फूलने के लिए रखना पड़ता है पानी में।
तो मैंने दाल को धो लिया है और दाल को उसी तरह से बनने रखना है जैसे कि हम आमतौर पर रखते हैं। तो मैंने दाल को धोकर कुकर में डाल दिया है और इसके अंदर जो भी हम मसाले डालते हैं, पानी, नमक, मिर्च वगैरह सबको डाल लेना है अच्छे से। तो मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर डाला है और नमक डाली है और डाला है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा तेल डालेंगे क्योंकि तेल हमें कुकर में ज़रूर डालना पड़ता है थोड़ा सा, ताकि उफनने पर छींटे ना आए कुकर में। तो मैंने चूल्हे में आग जला दी है। और कुकर को मैंने चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया है दाल बनाने के लिए। और कुकर देखिए दाल बनाने के लिए रखा था तो बिल्कुल काला हो गया है। तो दाल बनकर तैयार हो गई है। अब हम दाल को किसी अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ दाल को एक अलग बड़े कटोरे में निकाल लिया है। उसके बाद देखिए कुकर अंदर से भी गंदा है और बाहर से भी गंदा है। और अब देखिए मैंने उंगली मारी है तो जो भी कालक थी वो बहुत आसानी से छुट रही है। ये आपके लिए मैंने प्रूफ दिखाया है। तो मैंने अंदर से दाल थी उस लगी हुई उसको धो दिया है।
अब कोई भी एक बर्तन साफ़ करने वाला जूना ले लेंगे, स्क्रबर ले लेंगे और कुछ लोग तो जुराब से बर्तन धो लेते हैं, कुछ कट्टों से धो लेते हैं, कट्टे की कटिंग करके उसका जूना बना लेते हैं। तो आप कोई भी ले सकते हैं, बर्तन बराबर ही साफ़ होंगे। तो मैंने स्टील का लिया है। अगर आप मेरी इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो बर्तन बहुत आसानी से साफ़ हो जाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो रगड़े मारे थे, प्लस का निशान बनाया और एकदम से कालक सारी उतर गई है। और देखिए मैं बहुत आराम से धो रही हूँ, मैं ज़्यादा नहीं रगड़ रही हूँ कि एक बार में तीन चार बार हाथ मार रही हूँ एक जगह, मैं एक बार मार रही हूँ और देखिए पूरा कुकर साफ़ होता जा रहा है और बहुत आसानी से ही साफ़ हो रहा है और हाथ भी गंदे नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि कालक मैंने आपको जो करके दिखाया उसमें हाथ अलग से धोना नहीं, मैं देखिए साथ में ही आपको अपने हाथ दिखाऊंगी, बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे हाथ, क्योंकि साथ में हमने सर्फ का इस्तेमाल किया था। तो आप देखिए मेरे हाथ भी साफ़ हैं और कुकर भी साफ़ हो गया है और जो हल्का फुल्का कालक रह गई है और जो तेल का चिकनापन है उसमें हम दोबारा से साबुन लेकर और एक बार फिर से रगड़ा मार देंगे। इतना तो हम वैसे भी मारते ही हैं, इसमें तो कोई नई बात नहीं है। तो देखिए हमारा कुकर बिल्कुल साफ़ हो गया है।
तो आप कभी भी अगर चूल्हे पर खाना बना रहे हैं और बर्तन के काले होने से परेशान हैं तो इसी तरीके से आप बर्तन के ऊपर अपना बर्तन चाहे भगोना हो, कढ़ाई हो या फिर कुकर हो, उसके ऊपर इसी प्रकार से आप तीन चीज़ों का लेप लगाएँगे तो बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी काले बर्तनों को साफ़ करने के लिए। तो दोस्तों, मैं गाँव में रहने वाली हूँ और मेरे घर पर भी चूल्हा है और एक बरोसी भी है जिसमें मैं दूध को हटाती हूँ। तो चूल्हे से, काले बर्तनों से हमारा रोज़ाना सामना होता है, इसलिए हमारे लिए बहुत ही आसान है। लेकिन कुछ महिलाएँ ऐसी होती हैं जिन्होंने कभी लाइफ में अपने काले बर्तन नहीं साफ़ किए हैं, चूल्हा नहीं जलाया है, उनके लिए ऐसा करना बहुत मुश्किल होता है। तो उनके लिए आज ये वीडियो मैंने जो बनाई है बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। बहुत ही आसानी से आप चूल्हे पर खाना बनाकर और अपने बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं और आपके हाथ भी गंदे नहीं होंगे। तो दोस्तों, आज की मेरी छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी है, आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है, मुझे कमेंट करके बताएँ। वीडियो को शेयर करें और जो भाई बहन चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक नमस्कार।